Hello friends, magical threads में आपका स्वागत है। आज देखिए हम crochet से मफलर बनाएंगे और इस मफलर के ऊपर देखिए मैंने अलग तरह से एक फ्रिंज बनाई है, नई तरह की। तो ये मफलर आप बनाते हैं तो ये फ्रिंज भी बनाकर ट्राई ज़रूर करें, बहुत ही प्यारी लगती है। ये देखिए ये मफलर का पैटर्न है और साइड पे मैंने छोटी छोटी किनारी की है। किनारी करने से मफलर की फिनिशिंग अच्छी आती है। ये देखिए जितना मैंने बनाया है नौ इंच, नौ सवा नौ इंच की चौड़ाई तैयार हुई है। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा बना सकते हैं। वीडियो में मैंने बताया है, अगर आपने एक पैटर्न कम करना है या ज़्यादा करना है, हिसाब लिख कर बताया है। और ये जो है मफलर, ये मैंने इस जैकेट के साथ मैचिंग बनाया है। ये देखिए इस जैकेट की वीडियो अपलोड की है मैंने और इस जैकेट में मैंने बटन होल रखने भी बताए हैं। ये देखिए, देखिए इस जैकेट के साथ matching muffler हमने बनाया है। आप अगर जैकेट नहीं भी बनाते तब भी आप ये मफलर ट्राई कर सकते हैं। और ये इसका नेक, नेक और ये आर्म होल, और नेक हमने प्रॉपर फिनिशिंग के साथ देखिए बनाया है। बाकी मेरे चैनल पर देखिए पहले से भी काफ़ी सारी मफलर की वीडियोस हैं, अगर आप उनको देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर मफलर नाम से एक प्लेलिस्ट है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहां से देखकर बना सकते हैं। ये देखिए सारे मफलर बहुत ही प्यारे बने हैं। ये बास्केट वीव जिसको बोलते हैं स्टिच को, इसमें मैंने अलग तरह की फ्रिंज बनाई है। ये देखिए, और ये हमने ये कॉर्नर से स्टार्ट करके इसे बनाया है। तो आप मफलर अगर कोई और बनाना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट को ज़रूर ओपन करें, जिसके, जिसका नाम मफलर और स्कार्फ लिखा है मैंने। यह अलग तरह का है। सभी के डिज़ाइंस बहुत प्यारे हैं और बहुत ही अलग हैं। ये देखिए एक ये मफलर है और इसकी भी फ्रिंज अलग तरह की मैंने बनाई है। ये मफलर भी मैंने कंप्लीट जैकेट की वीडियो बनाई है, उसके साथ मैंने इसे बनाया है। और ये देखिए एक ये मफलर है, इसकी भी जैकेट की वीडियो मेरे चैनल पर है, उसके साथ मैचिंग बनाया है। एक ये देखिए ये मफलर है, इसकी जैकेट की वीडियो स्लीव्स वाली जैकेट है मेरे चैनल पर, इसकी जैकेट भी है। तो श्रग और प्लेलिस्ट वाली आप प्लेलिस्ट, श्रग और जैकेट वाली प्लेलिस्ट को ओपन करेंगे तो इसके साथ की आपको जैकेट भी मिलेगी और इसके साथ की भी मैंने जैकेट बनाई हुई है। देखिए एक ये मफलर है, इसके साथ भी मैंने मेरे चैनल पर जैकेट की फुल स्लीव जैकेट की वीडियो अपलोड की हुई है। तो आप मफलर की और श्रग और जैकेट वाली प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं अगर आपने इनमें से कोई मफलर या जैकेट बनानी है।
ये तो मैंने आपको बहुत थोड़े से डिज़ाइन दिखाए हैं, काफ़ी सारे डिज़ाइन में मफलर मेरे चैनल पर अवे, अवेलेबल है। ग्यारह नंबर मैंने crochet लिया है, थ्री एम एम, तीन या चार प्लाई कोई भी वूल आप ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और अगर आप मफलर की लेंथ पचहत्तर इंच रखते हैं, सेवेंटी फाइव इंच, तो तीन सौ ग्राम आपकी वूल लगेगी, थ्री हंड्रेड ग्राम। तो यहाँ पर देखिए फिफ्टी थ्री मैंने चेन बनाई है, फिफ्टी थ्री चेन। अब हम तीन चेन और बनाएंगे, तीन चेन और बनाएंगे तो फर्स्ट रो में मेरे पास फिफ्टी फोर डबल crochet हो जाएंगे। यहाँ पर मैंने हाथ रखा, इसी चेन में हम पहला डबल crochet बनाएंगे, तो यहाँ पर हाथ रख लिया। इसके बाद तीन चेन मैंने और बनाए हैं, तो फिफ्टी थ्री पहले बनाई थी, तीन अब बनाई है। धागा लेंगे, यही वाली तीन चेन स्किप करेंगे, जहाँ पर हमने हाथ रखा है वहाँ पर मतलब फोर्थ चेन में हमने डबल क्रोशिया किया। एक हमने डबल क्रोशिया बनाया है, शुरू में हमने तीन की चेन बनाई है, इस तीन की चेन को एक डबल क्रोशिया काउंट करते हैं। अब नेक्स्ट में बनाएंगे, ये देखिए डबल क्रोशिया किस तरह से बनाते हैं। धागा लिया चेन में, इस तरह से हमने crochet हुक डाला, ये तीन है, फर्स्ट टू निकाल दिए, फिर दो से एक किया। तो यहाँ पर मेरे पास फिफ्टी थ्री वो हैं, तो फिफ्टी थ्री डबल crochet हो जाएंगे। एक हमने शुरू में तीन की चेन ली है, फिफ्टी फोर हो जाएंगे। कंप्लीट करेंगे। तो अब यहाँ पर देखिए फिफ्टी फोर मेरे पास डबल crochet हैं, तीन चेन लेंगे, वर्क को टर्न करेंगे, फर्स्ट वाली चेन में नहीं बनाएंगे, नेक्स्ट में बनाएंगे। एक और बनाया नेक्स्ट में, दो मैंने डबल crochet बनाए, तीन की चेन बनाई है, तो ये मेरे तीन डबल crochet काउंट होंगे। तीन की चेन को हर राउंड, हर रो में हम एक डबल क्रोशिया काउंट करेंगे। ये मैंने रखे हैं जो हमारे पैटर्न के साइड में तीन डबल crochet इस साइड रहेंगे, तीन इस साइड रहेंगे, सेंटर में हमारा पैटर्न आएगा। तो अब तीन हो गए मेरे पास। इसके बाद देखिए पांच चेन बनाएंगे, दो तीन चार पाँच, पांच चेन बनाए, पांच चेन बनाए, तीन चेन स्किप करेंगे, एक दो तीन, फोर्थ में हमने सिंगल क्रोशिया किया। यहाँ सिंगल क्रोशिया बनाया है, साथ ही हमने तीन चेन लेकर इसी जहाँ पर हमने सिंगल क्रोशिया बनाया है इसी चेन में हमने एक डबल क्रोशिया बनाया। नेक्स्ट चेन में हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए यहाँ पर हमने सिंगल क्रोशिया, तीन चेन, डबल क्रोशिया किया, फिर नेक्स्ट में हमने दो बनाए।
अब इसके बाद देखिए, एक, दो, तीन चेन स्किप किए, फोर्थ चेन में हमने सिंगल crochet से ज्वाइन किया इस तरह से। फिर इसी तरह से एक, दो, तीन, चार, पाँच, फाइव चेन्स, फाइव चेन लेकर एक, दो, तीन चेन स्किप किए। ये देखिए, एक, दो, तीन, फोर्थ में हमने सिंगल क्रोशिया किया, एक, दो, तीन, फोर्थ में सिंगल क्रोशिया किया, सिंगल क्रोशिया, तीन चेन और इसी चेन में एक डबल क्रोशिया। फिर नेक्स्ट चेन में यहाँ पर दो डबल क्रोशिया, एक एक और बनाएंगे यहाँ पर। इसके बाद एक, दो, तीन स्किप करेंगे, फोर्थ में सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन करेंगे। सेम जैसे हमने ये बनाया है, पांच चेन और यहाँ पर बनाया है, फिर पांच चेन और ये सेम बनाया। एक, दो, तीन, चार, पाँच चेन लिए, एक, दो, तीन चेन स्किप किए, फोर्थ में सिंगल क्रोशिया किया, एक, दो, तीन चेन बनाए, तीन चेन बनाकर इसी चेन में हमने डबल क्रोशिया किया। फिर नेक्स्ट चेन में दो डबल क्रोशिया करेंगे, एक बनाया, एक और, एक, दो, तीन, फोर्थ में सिंगल क्रोशिया किया। तो ये देखिए अभी मेरे पास ये एक, दो, तीन बने हैं। इसी तरह से मैं लास्ट तक बनाऊंगी। ये देखिए एक, दो, तीन, चार और पाँच। अब हमने देखिए एक, दो, तीन स्किप किए, फोर्थ में हमने सिंगल क्रोशिया किया। लास्ट में हमने तीन चेन बनानी है, तीन चेन बनाकर एक, दो, तीन स्किप किए, फोर्थ में डबल क्रोशिया किया। जैसे हमारे पास शुरू में तीन डबल क्रोशिया हैं, लास्ट में भी हमारे पास तीन डबल क्रोशिया आएंगे, दो, और ये लास्ट में जो तीन की चेन है यहाँ पर बनाएंगे इस तरह से। यहाँ पर देखिए तीन है हमारे पास शुरू में डबल क्रोशिया, लास्ट में भी है। और शुरू हमने हर रो में हमने पांच चेन से स्टार्ट करना है और हर रो में हमने तीन चेन पे फिनिश करना है। तो अब देखिए एक, दो, तीन चेन लिए, बहुत ही इजी पैटर्न है, बस यही हर रो में रिपीट होना है। तीन हमने चेन लिए, फर्स्ट वाली में हर रो में हमने फर्स्ट वाली चेन में नहीं बनाना, नेक्स्ट में बनाना होता है। तीन के ऊपर तीन आएंगे।
तो मैंने बोला आपको हर चेन में पाँच चेन के साथ स्टार्ट करना है। तो अब यहाँ पर फिर से हम पाँच चेन के साथ स्टार्ट करेंगे। पाँच चेन लिए और ये हमारे पास जो तीन की चेन है, यहाँ पर हमने सिंगल क्रोशिया किया, सिंगल क्रोशिया किया, एक दो तीन चेन बनाकर यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया बनाने हैं। एक दो तीन। सेम यही वाली जो चीज़ है नीचे हमने बनाई थी, ये सिंगल क्रोशिया तीन चेन और ये तीन हमारे पास डबल क्रोशिया थे, तो वही है ये सिंगल क्रोशिया, ये तीन चेन और ये तीन डबल क्रोशिया। यहाँ सेंटर में सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन करेंगे, पाँच चेन बनाएंगे, दो तीन चार पाँच, पाँच चेन बनाए। यहाँ पर हमने ये देखिए बिना धागा लिया हम सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन करेंगे, एक दो तीन चेन बनाएंगे और यहीं पर हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। रो इसी तरह से हमने कंप्लीट करनी है। ये सेंटर में सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन किया, देखिए तो मैं बना के यहाँ तक आती हूँ। रो देखिए कंप्लीट कर ली मैंने। तो अब देखिए लास्ट में हमने यहाँ पर बनाया है सिंगल क्रोशिया, तीन चेन, तीन डबल क्रोशिया, यहाँ चेन में हमने सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन किया और मैंने आपको बताया है पांच चेन के साथ स्टार्ट करना है रो को और तीन चेन के साथ फिनिश करना है। एक दो तीन, तीन चेन लिए, धागा लिया, ये तीन है हमारे पास, तीनों के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए इस साइड ये तीन वाली इस तरह से पट्टी चलेगी, इस साइड में, इस साइड भी। तो अब हमने वर्क को टर्न किया, तीन चेन लेंगे, तीन के ऊपर फिर से हम तीन बनाएंगे। सेम रो रिपीट करनी है, फिर से हम पाँच के साथ स्टार्ट करेंगे, दो तीन चार पाँच, पाँच चेन लिए। सेम जो हमने लास्ट रो बनाई है वही हम रिपीट करेंगे, सिंगल क्रोशिया, तीन चेन और यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया। इस तरह से यहाँ पर हमने सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन किया। इसके बाद एक दो तीन चार पाँच चेन लिए, देखिए यहाँ पर सिंगल क्रोशिया किया, एक दो तीन चेन लिए, यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे, एक दो तीन, यहाँ सेंटर में सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन किया। लास्ट तक आएंगे, रो के लास्ट में देखिए यहाँ पर हमने बनाया है और ये मैंने सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन किया है। लास्ट में हम तीन चेन बनाएंगे। तीन चेन बनाकर ये जो तीन डबल क्रोशिया हैं इनके ऊपर तीन डबल क्रोशिया करेंगे। तो अब देखिए फिर उसी तरह से तीन हमने चेन बनाए, वर्क को टर्न किया। शुरू में हम टोटल तीन बनाएंगे चेन को मिलाकर डबल क्रोशिया। ये तीन मैंने डबल क्रोशिया किए। इसके बाद एक दो तीन चार पाँच, पाँच के साथ स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर बनाएंगे सिंगल क्रोशिया, तीन चेन और यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया करेंगे। सेम जो हमने लास्ट रो रिपीट की है वही हमने हर बार बनानी है। तो मैंने आपको दो तीन रो में बना के बता दिया ताकि किसी को कोई कंफ्यूजन ना रहे। तीन चार पाँच, पाँच बनाएंगे, बीच में हम पाँच बनाते जाएंगे। एक दो तीन, तीन चेन लिए, यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया करेंगे। इसी तरह से लास्ट तक जाएंगे। तो मैं लास्ट तक जाती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए ये इस तरह से पैटर्न आएगा। रो के लास्ट में देखिए यहाँ पर हमने ज्वाइन किया है। इसके बाद तीन चेन लेने हैं, लास्ट में धागा लिया है, तीन यहाँ पर डबल क्रोशिया करेंगे। तो इस तरह से ये पैटर्न हमारा आगे आगे बनता जाएगा। अच्छा, मैंने देखिए साइड में जो पट्टी रखी है ये मैंने तीन डबल क्रोशिया की रखी है। अगर आप थोड़ी चौड़ाई में रखना चाहते हैं तो यहाँ पर पाँच भी रख सकते हैं, साइड में पाँच इस साइड और पाँच इस साइड। अगर आपने पाँच पाँच की रखनी है तो दो मतलब इस साइड एक्स्ट्रा आएंगे, दो इस साइड आएंगे, तो चार चेन आप स्टार्ट में फिर ज़्यादा लेंगे जितनी मैंने ली है। तो अब आप देखिए थोड़ा सा पैटर्न मैं आपको बता देती हूँ किस हिसाब से आपने कम या ज़्यादा स्टिच रखने हैं। एक पैटर्न हमारा नो चेन से कंप्लीट होता है नाइन चेन। किस हिसाब से देखिए यहाँ पर एक दो तीन चेन हमने स्किप किए, उसके बाद हमने ये दो चेन में बनाया है, यहाँ पर बनाया, यहाँ पर बनाया, तीन और दो पाँच, फिर हमने दो तीन चेन स्किप किए आठ, और फिर नाइन्थ में हमने सिंगल क्रोशिया किया। तो यहाँ से लेकर ये सिंगल क्रोशिया तक नौ चेन मेरी यूज़ होती है एक पैटर्न के लिए। फिर से देखिए ये एक दो तीन, फिर दो में हमने ये बनाया है पाँच, फिर तीन स्किप किए आठ और एक नौ।
तो नौ नौ ये है, नौ ये है, नौ ये है, नौ ये है और यहाँ तक ये फिर से नौ है तो पैंतालीस हो गए मेरे। पाँच पैटर्न है, देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो पैंतालीस मेरे पास ये हैं यहाँ तक। तीन हमने चेन लिए हैं पैटर्न को एडजस्ट करने के लिए लास्ट में। तो पैंतालीस और तीन अड़तालीस हो गए, अड़तालीस और ये तीन हो गए इक्यावन और ये इस साइड वाले तीन हो गए फिफ्टी फोर। तो इस हिसाब से हमने रखा है, ये देखिए, यहाँ पर मैंने यही लिखा है, मल्टीपल ऑफ़ नाइन चेन के हिसाब से आपने पैटर्न लेना है। एंड में तीन चेन एक्स्ट्रा लेंगे, ये जो हमने पैटर्न को एडजस्ट करने के लिए ली है। और पैटर्न टू एडजस्ट पैटर्न और सिक्स चेन हमने लिए हैं साइड पट्टी के लिए। ये वाली जो साइड पट्टी और ये वाली साइड पट्टी। ठीक है, एक पैटर्न नाइन चेन से कंप्लीट होता है, पाँच जो पैटर्न है वो पैंतालीस हो जाती है चेन। तीन चेन जो मैंने आपको बताए हैं ये पैटर्न को एडजस्ट करने के लिए ये अड़तालीस होगी जो अभी मैंने आपको बताया, और छः चेन हमारे पट्टी के फिफ्टी फोर हमारे डबल क्रोशिया रहेंगे फ़र्स्ट रो में। तो फिफ्टी फोर डबल क्रोशिया के लिए हमने शुरू में फिफ्टी थ्री चेन और तीन चेन एक्स्ट्रा, तो ये फिफ्टी फोर डबल क्रोशिया हो जाएँगे। तो आगे मैं थोड़ा बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, इस तरह का ये दिखेगा, दोनों साइड से ये सेम दिखेगा। और इसको आपने कंप्लीट किस तरह से करना है लास्ट में, देखिए नीचे हमने एक रो बनाई है और इसी तरह से हमने दो, दोनों साइड भी बनाई है। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से हमारे स्टिच जो है ये राइट साइड वाले दिखाई देते हैं, सीधे स्टिच है ये। तो इसी साइड से हमने इसको कंप्लीट करना है। ये देखिए, ये तीन डबल क्रोशिया मैंने बना लिए। तीन डबल क्रोशिया बनाने के बाद देखिए धागा लिया, यहाँ पर हमारे पास तीन स्टिच हैं। पहले वाले स्टिच को स्किप करेंगे, सेकंड वाले स्टिच में हमने डबल क्रोशिया बनाया, मतलब पहले वाली चेन को हमने स्किप किया है तीन में से, तो ये सेकंड और थर्ड दोनों में हमने एक एक डबल क्रोशिया बनाया। तो ये मेरे दो डबल क्रोशिया हो गए। आगे देखिए सिंगल क्रोशिया है, इसकी चेन में एक डबल क्रोशिया किया, तो ये तीन डबल क्रोशिया बना लिए मैंने। इसके बाद देखिए ये मेरे पास तीन डबल क्रोशिया हैं और ये शुरू में चेन है, तो इन तीनों के ऊपर भी एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये फोर्थ हो गया, ये फिफ्थ हो गया और ये सिक्स्थ। छः डबल क्रोशिया बनाए मैंने अभी तक। देखिए दो हमने चेन के ऊपर बनाए हैं, एक हमने सिंगल crochet के ऊपर बनाए और तीन ये बनाए। टोटल अभी मैंने छः बनाए हैं। इसके बाद देखिए, यहाँ पर हमने तीन की चेन बनाई हुई है। यहाँ से एक चेन स्किप करेंगे, ये सेकंड वाली जो चेन है, यहाँ पर हमने धागा नहीं लिया। यहाँ पर देखिए, यहाँ से ये पैटर्न हमारा ऊंचाई में है और यहाँ पर ये ये देखिए, यहाँ पर ऊंचाई में है और यहाँ पर ये नीचा है। तो यहाँ पर हमने क्या करना है, बिना धागा लिए एक चेन स्किप करके सेकंड चेन में इस तरह से सिंगल crochet की तरह हमने बनाया। इसके बाद हमने धागा लिया, इसको हमने कंप्लीट नहीं किया, धागा लिया। यहाँ पर हमारे पास पांच चेन है, पांच में से पहली चेन हम स्किप करेंगे, फिर जो सेकंड चेन है वहाँ पर हमने इस तरह से बनाया। चार मेरे पास हैं, पहले दो निकाल दिए, अब हमने तीन से एक किया, मतलब हमने यहाँ पर दो स्टिच लेकर एक ऊपर चेन बनाई है। तो यहाँ पर छः मैंने पहले बनाए थे, एक ये सात भी हो गई। इसके बाद धागा लिया और नेक्स्ट चेन में हमने आठ आठवां डबल क्रोशिया बनाया। तो आठ आठ में यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाऊंगी। फिर से देखिए किस तरह से बनाने हैं। अब देखिए यहाँ पर हमने एक चेन स्किप, पांच चेन थी यहाँ पर, एक चेन हमने स्किप की, सेकंड और थर्ड में हमने बना लिया। अब फोर्थ और फिफ्थ रहती है, तो दो मेरे पास यहाँ पर चेन है। फिर से देखिए ये दो चेन में से पहले वाली चेन पर हमने एक बनाया, आठ हमने बनाने हैं टोटल। फिर ये नेक्स्ट चेन में हमने दूसरा बनाया डबल क्रोशिया। अब ये सिंगल क्रोशिया है, इसमें हमने तीसरा बनाया। अब देखिए ये तीन है, तीनों के ऊपर एक एक बनाएंगे। ये फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ और जो सेवन्थ बनाना है हमने, उसमें हमने धागा नहीं लेना और ये सेकंड वाली चेन को लेना है। एक चेन स्किप करके सेकंड वाली चेन को इस तरह से लिए, कंप्लीट नहीं किया अभी हमने। अब हमने धागा लिया। यहाँ पर देखिए हमारे पास पांच चेन है, पांच में से हमने ये पहले वाली चेन स्किप की, ये तो देखिए सिंगल क्रोशिया है, इसको हमने नहीं लिया। इसके बाद एक चेन है, ये देखिए एक दो तीन चार पाँच है, तो ये पहली चेन को स्किप किया, नेक्स्ट चेन को लिया हमने। अब देखिए ये crochet के ऊपर चार हैं, पहले दो निकाल दिए, फिर तीनों को एक साथ निकाल दिया, तो ये हमारी ऊपर सेवन्थ चेन आई। देखिए एक दो तीन चार पाँच, ये छः और ये सात, सात बनाने के बाद अब नेक्स्ट में बनाया आठ, तो आठ आठ में यहाँ पर इस तरह से बनाऊंगी। ये हमने ऊपर इस तरह से दो को लेकर एक बनाया है ताकि यहाँ पर झोल ना आए, मतलब स्टिच हमारे ज़्यादा ना लगे।
तो लास्ट में देखिए रोके किस तरह से बनेगा। ये देखिए यहाँ पर हमने तीन के ऊपर बना लिया। अब एक चेन छोड़ के यहाँ पर हमने बिना धागा लिए फंदा निकाल लिया, फिर हमने ये धागा लिया, एक चेन स्किप करेंगे। अब हमने इसको कंप्लीट किया। इसके बाद नेक्स्ट चेन में बनाया, इसके बाद फिर हमने ये नेक्स्ट चेन में बनाया, फिर एक चेन स्किप करके तीन चेन है जो हमारी शुरू वाली उसके ऊपर बनाया। देखिए इस तरह से ये है। यहाँ पर देखिए लास्ट में हमने तीन डबल crochet बनाए हैं। आप चाहे तो साइड वाली दोनों साइड देखिए यहाँ पर किनारी बना सकते हैं। अगर आपने किनारी बनानी है तो किस तरह से बनानी है, देखिए यहीं से हम टान लेंगे। एक चेन बनाई हमने और ये जो हमारा डबल क्रोशिया है लास्ट वाला, ये देखिए इसी चेन में पहली जो चेन है यहाँ पर हमने सिंगल क्रोशिया इस तरह से बनाया। इसके बाद एक दो तीन चेन लिए, तीन चेन लेकर ये सिंगल क्रोशिया के दो धागे हमने उठा लिए, यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बनाया। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास इस तरह के लूप है, देखिए ये हमारे पास डबल क्रोशिया है इस तरह से, लेकिन इन दोनों ये वाला और ये वाला जहाँ पर ज्वाइन होता है, ये बीच में जो होल है छोटा सा यहाँ पर बनाएंगे। ये हमने सिंगल क्रोशिया किया। अब देखिए यहाँ हमने इसको नहीं उठाया, इसके बाद यहाँ पर जहाँ पर ये दो डबल क्रोशिया ज्वाइन होते हैं वहाँ पर मैंने सिंगल क्रोशिया किया। एक दो तीन चेन बनाए, तीन चेन बनाकर सिंगल क्रोशिया के ये दो हमने धागे उठा लिए, सिंगल क्रोशिया बनाया। इसके बाद हमने ज्वाइन देखिए कहाँ पर करना है, ये देखिए ये हमारा डबल क्रोशिया है, ये नेक्स्ट है, इन दोनों के बीच में यहाँ पर सिंगल क्रोशिया किया। फिर देखिए एक दो तीन चेन लिए और इस तरह से दो धागे लेकर हमने सिंगल क्रोशिया किया और यहाँ पर इसे ज्वाइन करेंगे। एक दो तीन, देखिए इसी तरह से इन दोनों के सेंटर में तो इसी तरह से इस साइड और ये दूसरी साइड भी बनाएंगे। ये देखिए दोनों साइड मैंने इसके किनारी बना दी है। किनारी बनाने से मफलर की फिनिशिंग अच्छी आती है साइड से। तो अब यहाँ पर हम फ्रिंज बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मफलर की फ्रिंज मैंने बना दी है। ये देखिए यहाँ पर मैंने थोड़ी अलग तरह की फ्रिंज बनाई है, ट्विस्टेड फ्रिंज इसको बोलते हैं। इसको हम धागे को घुमाकर ये बनाते हैं। ये एक नई तरह की मैंने बनाई है। बाकी आप मफलर बनाते वक्त ये देखिए, ये ध्यान दें। यहाँ पर देखिए ये जो हमने डबल क्रोशिया की रो बनाई है लास्ट वाली, इसमें हमारे पास 42 डबल क्रोशिया है, बयालीस। लेकिन जब हमने स्टार्ट किया था तो हमने 54 के साथ स्टार्ट किया था, चौरावन के साथ, 54। तो यहाँ पर भी आपको थोड़े से स्टिच कम करने पड़ेंगे अगर आपने ये वाली फ्रिंज बनानी है, क्योंकि ये हर चेन में हम बनाते हैं। यहाँ पर हमने 54 के साथ स्टार्ट किया था और हमारा 9 के साथ पैटर्न जब बनता था, लेकिन यहाँ पर हमने बीच-बीच में चेन स्किप की है ताकि यहाँ पर झोल ना आए। तो आपने क्या करना है, इस साइड भी यहाँ पर सिंगल क्रोशिया की एक रो बनाएंगे, उसमें एक एक करके बीच-बीच में देखिए ये जो सेंटर वाली स्पेस है इसके ऊपर एक स्टिच कम कर दें, और ये जो हमारा पैटर्न है यहाँ पर एक स्टिच कम कर दें, फिर ये सेंटर वाली जो स्पेस है यहाँ पर एक स्टिच कम करेंगे, फिर यहाँ पर। तो इस तरह से थोड़ी सी आप स्टिच कम कर दें ताकि ये वाली अगर आपने फ्रिंज बनानी है, अगर आपने सिंपल नोट्स बनानी है फिर तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर आपने ये वाली बनानी है नोट्स जो अभी मैंने आपको फ्रिंज दिखाई है, तो बीच में आप स्टिच कम कर दें। इस साइड मेरी 42 फ्रिंज बनी है, बयालीस, तो उस साइड भी बयालीस तैंतालीस इतनी ही बननी चाहिए। देखिए हमने धागा स्टार्ट किया, नेक्स्ट चेन में हमने सिंगल क्रोशिया किया, फिर नेक्स्ट चेन में हमने सिंगल क्रोशिया बनाया। हर चेन में हम एक एक सिंगल क्रोशिया करेंगे यहाँ पर। अब देखिए क्या करेंगे, ये जो स्पेस है इसके ऊपर दो ये चेन को लेकर हम एक बना लेंगे। किस तरह से बनाएंगे, देखिए बिना धागे के इस तरह से हमने क्रोशिया को डाला, फिर नेक्स्ट में अब ये तीन है, तीनों को एक साथ निकाल दिया, एक चेन यहाँ पर हमारी कम हो गई। इसी तरह से जब हम इसके ऊपर आएंगे तो यहाँ पर भी एक कम कर देंगे स्टिच। अब देखिए यहाँ पर दो का एक बना दें, एक, फिर नेक्स्ट में एक, तीन से एक, तो एक हमने इसके ऊपर कम कर दिया, एक हमने इस पैटर्न के ऊपर कम कर दिया, फिर एक हम इस पैटर्न के ऊपर कम करेंगे, एक यहाँ पर कम करेंगे। इस तरह से थोड़े से आप स्टिच कम कर लें, नहीं तो आपके यहाँ पर झोल आएगा फ्रिंज बनाते वक्त।
अब यहाँ पर देखिए कम कर दे, एक, फिर नेक्स्ट में बनाया, तीन से एक किया। अब जब यहाँ तक जाएंगे, मतलब दो तीन आप सिंपल बना ले सिंगल crochet इस तरह से। अब यहाँ पर ये देखिए यहीं पे कम कर दें, एक, फिर नेक्स्ट में। तो इस तरह से थोड़े से स्टिच आप कम कर लें, फिर झोल नहीं आएगा। तो यहाँ पर देखिए एक, यहाँ पर दूसरा, यहाँ पर तीसरा, यहाँ चौथा, पांचवा, छठा, seventh, eighth, ninth, tenth, eleven. तो ग्यारह हमारे स्टिच कम हो जाएंगे फिफ्टी फोर में से, तो वही बयालीस तैंतालीस रह जाएंगे। जितनी हमारी इस साइड फ्रिंज है उतने ही स्टिच यहाँ पर हो जाएंगे। ये देखिए सिंगल crochet की रो मैंने कंप्लीट कर ली। अब इसके ऊपर आप फ्रिंज बनाएं, थोड़े स्टिच यहाँ पर कम हो गए हैं। तो इसी तरह से दूसरी साइड बनाएंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.